हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, फिर से एक बार आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में career Bhai में। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि एक architect ki salary कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों हम अलग-अलग लोकेशन के ऊपर जो है वो सर्च करके देखेंगे। बाकायदा आपको एक जो है वो जॉब सर्चिंग वेबसाइट के ऊपर लेके चलूँगा और वहाँ पर अलग-अलग लोकेशन पर architect के पोस्ट के लिए कितनी सैलरी ऑफर की जा रही है ये भी आपको दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतजार किस बात का है, इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मेरे मोबाइल स्क्रीन के ऊपर और देखते हैं कि architect ki salary कितनी होती है।
तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर architect के जॉब्स जो हैं वो दिल्ली के अंदर सर्च कर लिए हैं। हम दिल्ली से शुरुआत करेंगे और फिर और जगहों के भी मैं आपको जॉब पोस्टिंग जो है वो दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो है वो पहला आप देख सकते हैं जूनियर architect बारह हज़ार से लेकर के पचास हज़ार रुपये तक यहाँ पर ऑफ़र किए गए हैं। यहाँ पर सीनियर architect अट्ठाईस हज़ार से लेकर के सतहत्तर हज़ार रुपये तक ऑफ़र किए गए हैं। यहाँ पर देखिए जूनियर architect बीस से तीस हज़ार, नॉर्मल architect यहाँ पर तीस से चालीस हज़ार। तो यहाँ पर उन्होंने कुछ लिखा नहीं है कि जूनियर architect चाहिए या सीनियर architect चाहिए, लेकिन आप यहाँ पर रिक्वायरमेंट देख सकते हैं चार से पाँच साल का जॉब एक्सपीरियंस उनको होना ज़रूरी है। यहाँ पर आर्किटेक्ट्स के लिए दिया गया है छः लाख रुपए से लेकर के आठ लाख रुपए पर ईयर के हिसाब से दे रहे हैं, यानी कि पचास हज़ार से लेकर के एक सत्तर अस्सी हज़ार तक की इनकी जो है वो रेंज है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो जूनियर architect प्रोजेक्ट मैनेजर तो सोलह से अठारह हज़ार ही यहाँ पर ऑफ़र किया गया है। ये अगेन सीनियर architect चालीस से साठ हज़ार रुपये, यहाँ पर सीनियर architect तीस से साठ हज़ार रुपये। तो दोस्तों ये जो है वो एक दिल्ली का मैं सिनारियो आपको दिखा रहा हूँ कि दिल्ली के अंदर आ, क्या सैलरीज़ यहाँ पर ऑफ़र की जा रही हैं। यहाँ पर देखिए दो से पाँच लाख पर ईयर का पैकेज आप देख सकते हैं और यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस काफ़ी तगड़ा इनको चाहिए, सात साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। तो दोस्तों अब थोड़ा सा हम जो है वो लोकेशन चेंज करके देखते हैं। यहाँ पर अगर मैं मुंबई डालूँ, मुंबई महाराष्ट्र, तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर डिज़ाइन architect का जॉब है, अठारह से बीस हज़ार रुपये पर मंथ ऑफ़र किए गए हैं। यहाँ पर भी पंद्रह से बीस हज़ार रुपये पर मंथ, architect इंटर्न के लिए अठारह से बीस हज़ार रुपये पर मंथ। ये देखिए यहाँ पर सीनियर architect ki salary क्या दिखाई जा रही है, पच्चीस हज़ार से लेकर के तीस हज़ार रुपये पर मंथ। यहाँ पर भी पच्चीस हज़ार से लेकर के चालीस हज़ार तक, यहाँ पे तेईस से छब्बीस, और यहाँ पर देखिए दोस्तों I D M S architect आठ लाख रुपए से लेकर के चौदह लाख रुपए पर ईयर तक ऑफ़र किए जा रहे हैं। यानी कि अगर देखा जाए तो करीब करीब डेढ़ लाख रुपए तक भी सैलरी जो है या उससे भी ज़्यादा यहाँ पर आपको मिल सकती है। यहाँ पर पाँच से सात हज़ार रुपये की भी यहाँ पर देखिए पोस्टिंग आया है, लेकिन ये पार्ट टाइम के लिए है और ये इंटर्नशिप है। तो दोस्तों यहाँ पर एक देखने वाली बात यह है कि architect को जो है वो इंटर्नशिप के अंदर भी पैसा यहाँ पर मिल रहा है और अगर पार्ट टाइम भी करते हैं तो पाँच से सात हज़ार रुपये ऑफ़र हो रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप प्रोफेशनल architect हैं जिसकी इंटर्नशिप वगैरह सब कुछ पूरी हो गई है, आप प्रॉपर जॉब के लिए ही देख रहे हैं, तो उसके लिए भी आपको मिल सकता है या इंटर्नशिप के लिए भी मिल सकता है। यहाँ पर देखिए बीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार Per Month, पच्चीस से पैंतीस, अठारह से बीस। और अगर मैं दिखाऊं तो ये देखिए चार लाख से लेकर के दस लाख रुपए Per Month, नौ लाख से लेकर के चौदह लाख रुपए Per Month. तो दोस्तों ये जो बहुत बड़ी बड़ी रकमें आपको दिख रही हैं, यहाँ पर एक जॉब जो गया जहाँ पर ये देखिए आठ लाख से लेकर के चौदह लाख रुपए ऑफ़र किए गए थे, लेकिन आप इसके डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं और यहाँ पर ये देखिए पाँच से लेकर के नौ साल का एक्सपीरियंस इनको एक्सपेक्टेड है। तो जाहिर सी बात है कि जो लोग ज़्यादा एक्सपीरियंस है उनको इस तरीके की सैलरी जो है वो मिल सकती है। आठ लाख से लेकर के चौदह लाख रुपए पर ईयर की जो सैलरी है वो जो लोग एक्सपीरियंस है उनको मिल सकती है। यहाँ पर भी देखिए केवल छब्बीस हज़ार ही सैलरी ऑफ़र की जा रही है, लेकिन फिर भी यहाँ पर architect के जॉब के तीन साल का एक्सपीरियंस और कमर्शियल प्रोजेक्ट का दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर एक्सपेक्टेड है। और एक अगर मैं आपको चेंज करके दिखाऊं लोकेशन बैंगलोर, तो यहाँ पर देखिए तीन लाख से लेकर के चार लाख पच्चीस हज़ार तक, पच्चीस से पैंतीस। यहाँ पर देखिए तीन लाख से लेकर के पाँच लाख रुपए पर ईयर का ऑफ़र किया गया है। ये बारह से अट्ठाईस, बीस से तीस। तो दोस्तों अगर एक बीच का मैं आपको बताऊं कि एक रेंज के तौर पर, तो जनरली यहाँ पर बीस से लेकर के तीस हज़ार ये जो ब्रैकेट है इसके अंदर हमें ज़्यादा जॉब्स देखने को मिले हैं। यानी कि ये एक स्टैंडर्ड सैलरी यहाँ पर दिख रही है कि बीस हज़ार से लेकर के तीस हज़ार रुपये इतनी सैलरी जो है वो एक मिड लेवल का जो एक्सपीरियंस आदमी है उसको मिल सकती है। जो न्यूनतम हमने देखी थी वो यहाँ पर देखिए बारह हज़ार थी, जो कि फुल टाइम के लिए है। पार्ट टाइम के लिए यही सैलरी जो थी वो पाँच हज़ार तक नीचे आ गई थी। तो अगर न्यूनतम देखा जाए तो बारह हज़ार रुपये यहाँ पर हम देख सकते हैं। और जो मैक्सिमम हमने देखा था वो अगर एक्सपीरियंस आदमी है तो उसको डेढ़ लाख रुपए से भी ज़्यादा सैलरी यहाँ पर मिल सकती है। तो दोस्तों इसका जो एक मैं कहूँ कि बैंड है, एक रेंज है, वो काफ़ी ज़्यादा वाइड है। वो प्योरली आपका जो एक्सपीरियंस है उसके ऊपर डिपेंड यहाँ पर करता है कि आपका कितना एक्सपीरियंस है, उसके हिसाब से आपको जो है वो यहाँ पर सैलरी मिल सकती है। तो I hope दोस्तों आप जान चुके होंगे कि एक architect को सैलरी कितनी मिल सकती है, उसकी रेंज क्या है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, काम का लगा है, तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।